नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखते हैं जो कैपिसीटर के जो most important questions है उन कुछिनों को हम step by step यानि कि पहले कुछिन से लेकर end तक जितने भी कुछिन कैपिसीटर के जो कुछिन आते हैं और उन कुछिनों को अब में आने वाले होते हैं और आप उनके अगर लेते हैं उसको confused होके उनको कुछिनों को छोड़ देते हैं तो आपको confused नहीं होना है तो आप उन इन सवालों को समझते हुए चलते हैं ठीक आइस तो दोस्तों पहला question है हमारा पहला question है परिपत की कुल सांधारितरत की गर्णा कीजिए जो हमारा जो capacitor होता है ठीक है उसका जो दूसरा नाम होता है सांधारितरत यानि कैपिस्टेंस जिसको हम बोलते हैं ठीक है तो कैपिस्टेंस की बात मैं यहां करता हूँ कि जैसे अपने कैपिस्टेंस होता है वो हमें से किसका विपरीत होता है प्रतिरोध का विपरीत होता है कि जैसे आपने पढ़ा होगा कि का माद जैसे स्रेनी करम में होता है R1 प्लस R2 प्लस R3 होता है ऐसे होता है ना तो इसी प्रकार से जब कैपिस्टेंस के अगर मैं बात करूँ तो कैपिस्टर में क्या होता है कि जैसे C बराबर c बराबर क्या होगा c बराबर क्या होगा SurinikANG में दिया हुआ है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा की 1 अपॉन C1 Plyss 1 अपॉन C2 Plyss 1 अपॉन C3 तो इसका मतलब ये है कि ये किसका वीपृत होगा याँ पर प्रतिरोध का तो जैसा हमारे पास यह सुत्तर है, उस सुत्तर के according क्या करते हैं, उसको हम देखते हैं, कि जैसे हमारे पास c बराबर क्या होगा है, यहाँ पर 1 upon c, 1 कमान कितना दिया हुआ है, यहाँ पर 30+, और second जो capacitor लगा हुआ है, कितना है, 10 microfarad, plus 1 upon 30, ठीक है, तो जो इसमें हमारे पास जो LCM होगा, LCM क्या होगा, यहाँ पर 30 LCM होगा, तो 30 में 30 से कम, 30 रेक को इसे multiply करेंगे, तो क्या होगा, 1 होगा, plus, 30 में 10 का बाग, 30 में 10 का बाग देंगे, तो कितना होगा, 3, 3, 3 को एक से उना करेंगे, तो क्या होगा, 3, plus, 30 के कम, 30, तो हमारे पास क्या होगा, यहाँ तीनिक चार एक 5 यानि कि 5 बटे 30 हो गया ठीक है guys तो ये 5 बटे 30 आया है 5 बटे 30 में हमारे पास है कम 5,5,6 तीस यानि कि क्या हुआ है हमारे पास 1 बटे 6 अगर मैं केवल सी का मान गात कर रहा हो ने हापे केवल कैपिस्टेंस के बात कर रहा हूँ तो यह क्या हो जाएगा यहां पर उसका उल्टा हो जाएगा तो हमारे पास जो right answer क्या होगा यहां पर 6 micro farad होगा तो देखते हैं इसमें 6 micro farad कौन शे option में है देखो दोस्तो 6 micro farad आया था हमारे पास तो हमारे पास option B आ रहा है तो हमारे पास B option में कहा है 6 µF क्या होगा इसका answer होगा ठीक है तो यह जो इस परकार के सवाल होते हैं उस सवालों को अपन दीरे दीरे उस चीज़ को समझते हुई जैसा question बोल रहा है उस question को देखते हुई क्या करते हैं उसको आगे सोल करते हैं ठीक है तो next question है हमारा next question है question number 2 सांदारित्र की इकाई क्या है what is the unit of capistence ठीक है तो जो capistence होता है उसकी जो इकाई होती है वो क्या होती है देखो option में हमारे पास क्या के दिया हुआ A option में है महो ठीक है दूसरे में है हैंडरी तीसरे में है फैरड D में है कुलाम दोस्तों आपको पता है कि जो महो, हैंडरी, फैरड और कुलाम दिया हुआ है ठीक है जो हैंडरी किसकी होती है इंडेक्टर की इकाई होती है फैरड किसकी होती है यहांपे capistence होती है और C कुलाम यहने की आवेस की होती है और जो महो होती है वो चालक ताकी होती है ठीक है तो बूजा किसका गया यहाँ पर कैपिस्टेंस के बारे बूजा गया कि कैपिस्टेंस की इकाई क्या होती है तो हमारे जो कैपिस्टेंस की इकाई क्या होगी यहाँ पर फैरड होगी तो यह हमारे पास राइट आनसिर क्या होगा C होगा यहाँ पे थीक है तो next question क्योंक्रेश को चलते हैं Next question है हमारा तीसरा question है एक सानधारितर का धारिता मान क्या होगा जो एक सानधारितर यहनjąनी की कैपिसेटर की धारिता का मान भूज रहा है केवल धारिता यानि C भूजरा यहां पे ठीक है यदि 35 वोल्ट के लिए 0.5 कुलाम आवेस की आव सकता हो ठीक है तो अब देखना इसमें जो हमारे पास C का मान हमारे पास कितना दिया हुआ है यहां पे C का मान और एक होता है के नाम इसका देखते हैं इसको सवाल को करते है तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला क्या होता है फॉर्मूला यह होता है हमारा क्यों बराबर C V होता है ठीक है गाई क्यों बराबर क्या होता है C V होता है यानि क्यों बराबर क्यों बराबर C V होता है तो हमारे पास देखो यहाँ पर C कमान गयाद करवा रहा है Q कमान कितना दिया हुआ है 0.5 बराबर C कमान क्या गयाद करवा रहा है V कमान कितना दिया हुआ है 35 वोल्ट दिया हुआ है ठीक है तो C बराबर क्या होगा यहाँ पर Q upon V होगा तो Q कमान हमारे पास कितना है 0.5 बटे 35 ठीक है तो अगर मैं 0.5 में 35 का अगर भाग देता हूँ ठीक है 0.5 में 35 का अगर मैं भाग देता हूँ तो अगर मैं यहां पे पॉइंट को टाऊँगा तो यहां पे 0 जाएगा ठीक है तो यहांने कि 5 बटे 35 तो साथ पंजू पैतीस यानि कि कहने के मतलब यह है कि जो हमारा जो answer आएगा वो हमारे पास क्या आएगा 0.014 फैरड आएगा ठीक है तो आप इसको solve करके देख लिए ला कि 0.5 में अगर मैं 35 का अगर भाग देता हूँ तो हमारे पास क्या आएगा 0.014 फैरड आएगा ठीक है तीस बीजिसे हमारा answer क्या हो गए यहाँ पे right answer A option सई होगा ठीक है चलते next question की ओर next question है हमारा चार नंबर तो चार नंबर क्यूसन है सांधारितरता के मान को कैसे कम किया जा सकता है जो कैपिस्टेंस होता है उस कैपिस्टेंस के मान को कम करते हैं तो कैसे कम करेंगे अपन ठीक है तो उस कम करने का क्या होगा यहाँ पे कि हमारे पास option है देखते हैं कि plate 6 तरफल को बढ़ा कर यानि कि जो plate होती है जो battery की plate होती है उन plate को अगर मैं बढ़ाता हूं तो Capistence का मान घरता है बढ़ता है, देखते हैं आगे किया Option में और क्या आता है Next Option है हमारे पास प्लेटों के परतिरोद को बढ़ा कर यानि कि आगर मैं प्लेटों के resistance के मान को बढ़ाता हूं तो उनके Capistence का मान कम होता है या ज़ादा होता है तो देखते हैं आगे option क्या आता है प्लेटों के मद्दे दूरी बढ़ा कर option D है उचे पैरा वैदुतिक नियतांग पदार्थ का उपयोग करके ठीक है तो हमारा जो right answer होगा कि इसमें question ये का गया है कि कैपिस्टेंस के मान को कैसे कम किया सकता है कि हमारे पास एक ही तरीका है कि कैपिस्टेंस के मान को कम करने का तो हमारे पास क्या होगा यहां पे right answer होगा प्लेटों के मद्दे दूरी को बढ़ा कर क्या कर सकते हैं कैपिस्टेंस के मान को कम किया जा सकता है ठीक है तो next question है हमारा next question है 5 number इस पांस नंबर कुशन को देखते हैं पांस नंबर कुशन है पैरा चुम्बक के पदार्थ कौन सा है दोस्तों आपने जो चुम्बक वाला चैप्टर है उस चुम्बक वाले चैप्टर में आपने पढ़ा होगा है कि पैरा पैरा और डाया तीन प्रकार के प्रकार होते हैं तो उसमें हम एक option दिया है यानि कि तीसरा step दिया हुआ है ठीक है तीसरा प्रकार दिया हुआ है तो तीसरे प्रकार में क्या होता है कि पैरा चुम्बक के प्रकार यानि कि उसके अंदर जिसमें चुम्बक का कोई भी गुण आवसेस नहीं होता हो या को चुम्बक नहीं बनती हो तो ऐसे कौन से पदार्थ है यहाँ पे हमारे पास option A दिया हुए वायू, B दिया हुए spot यानि steel और C दिया हुए gel और D दिया हुए platinum तो यह वायू और spot और platinum यह तीनों जो है तीनों तो क्या है यहाँ पे अलग अलग परकार के हैं लेकिन जो जल है हमारा वो इसका क्या हो गया कि पहरा चुम्बक के पदार्थ का उधार्ण है ठीक है इस वज़े से हमारा जो right answer हो क्या हो गया यहाँ पे C होगा तो C में हमारे पास क्या हो गया यहाँ पे जल हमारा answer ठीक है ठीक है तो next question क्यों चलते है चाटे number question है चाटे number question है कौन सा कारक विद्धुत चुम्बक के की दुरुवेता यानि की polarity को प्रभावित करता है जो विद्धुत चुम्बक है यानि की electromagnetic की बात कर रहा है यहाँ पे electromagnetic की जो polarity दुरुवेता को प्रभावित करता है ठीक है तो option है हमारे पास A कुंडली की लंबा यानि की length of the coil यानि की कुंडली की अगर लंबा ही बढ़ता हूँ तो अगर उसकी जो विदुद चुम्बक की दुरुवेता है क्या प्रभावित होगी देखते है next option है direction of current यानि की धारा की धिसा ठीक है C option है strength of current यानि की धारा की सक्ती D option है strength of magnetic field यानि की चुम्बक की छेतर की सक्ती तो दोस्तों इसमें जो अमारा जो आनस्वर होगा जो विदुद चुम्बक की दुरुवेता को प्रभावित करता है वो ध्यान रखना की जो option B है वो धारा की धिसा इक प्रभाविते करता है ध्यान रखना कि इसमें कई बार कुस्चन आया हुआ है कि जो विदू चुम्बक की दुरुवता को प्रवायुत करने का जो कारक है वो क्या होता इक दारा की दिसाही क्या होता है इसका राइट अनस्वर माना गया है थीक है तो next question के और चलते है साथ number साथ नंबर कुश्चन है हमारा साथ नंबर है चुम्बक के वाग बल की इकाई क्या है यानि कि what is the unit magnetic motive force यानि कि mmf जो चुम्बक के वाग बल की जो इकाई होती है वो क्या है ठीक है तो option में है ampere प्रती meter square option b है ampere meter option c है ampere turns और d option है ampere प्रती turns तो दोस्तों इसमें जो MMF का जो मातरक होता है MPR turns ही होता है ठीक है इसका जो मातरक होगा MPR turns यानि की right answer हमारे पास क्या होगा option number C right answer है ठीक है next question है art number art number question है हमारा art number question art number question हमारा यदि तीन प्रेरक्तत L1, L2 और L3 सरंखला में जुड़े हुए है तो कुल प्रेरक्तत तो क्या है यानि की यहाँ पे inductor की बात कर रहा है यहाँ पे तीन inductor लिया हुआ है inductor L बराबर क्या होता है किस में जुड़ा हुआ है सरंग series में जुड़ा हुआ है series में जुड़ा हुआ है series का सुत्तर होता है L1, L2, L3 होता है हमने पढ़ा है कि resistance का मान पढ़ा हो चाए inductor पढ़ो चाए capacitor क्या होता है पर तीन होता है तो जो हमारे पास स्रेणी में है तो हमारे पास जो आनसर क्या होगा राइट अनसर होगा ठीक है तो next question की ओर चलते है no number है no number question है what is the what is the unit of permeance यानि की permeance की इकाई क्या है जो permeance है जैसे अपने जो इकाईया है जैसे permeance है magnetic motive force है ठीक है reluctance है यह जो इकाईया है उनकी काईयों को permeance की काई के बारे मुझा गया है ठीक है तो option है अमारे पास ampere turns यह तो क्या होती है mmf की काई होती है weber परती ampere turns और c है ampere turns परती weber और d option है weber परती meter square तो दोस्तों जो अमारे पास ampere turns है वो mmf की काई है ठीक है और जो weber प्रति मिट्र स्क्वाइर है वो weber यानि की चुम्ब के फ्लक्स गनतों का ठीक है तो ये अमारे पास जो ampere turns या पर्मियन्स की इकाई होगी यहां पे क्या होगा यहां पे option number be right answer होगा यानि की weber प्रति ampere turns क्या होगा इनका पर्मियन्स की इकाई होगी ठीक है तो next question है हमारे पास 10 number है कि 10 number question है कि परे नली का यानि कि इसमे ठोड़ा sote दिया हुआ है अगले page में देखते है उसको परे नली का यानि परे नली का कंडली में चुम्बा के चेतर की दिसा खोजने के लिए कौन सा नियम लागू किया है जो एक परे नली का है ठीक है वो परिनली का जैसे इस परकार से बनी हुई है ठीक है तो उसमें क्या होगा कि जैसे हमारे पास से चुम्ब के छितर की दिसा खोजने के लिए कौन सा नियम लागू होता है जैसे हमारे पास से राइट हैंड प्लम रूल का प्रयोग करते हैं कि जैसे हमारे पास यह हमारे पास क्या होगा एक अंग उठा होगा और यह हमारे क्या होगी अंगुलिया होगी तो यह जो अंग उठा है यहाँ पर क्या करता है यहाँ पर चुम्ब के छेतर की दिशा को क्या करता है इंगित करता है तो यह कौन सा नियम होगा यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर right answer होगा, ठीक है गाइज तो flaming का जो बाएं हाथ का नियम होता है, motor पर flaming का दाएं generator में होता है core का screw नियम होता है, वो उसकी कह करता है जो उसकी दुद्धिसा होती है ठीक है, त्री ओर दक्षनी दिसा के बारे में क्या करता है, उसको बताता है core का screw नियम का, ठीक है next question है, हमारे पास 11 number है 11 number question है तो इस question को आप थोड़ा सा ध्यान से समझना, कि इस question में कुछ आप उपन को जो data है, वो data कुछ clear दिखाई नहीं दे रहे हैं, इस वज़े से हम उसको थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो इसको जूम कर लेते हैं अपन ठीक है, तो इसको जूम करेंगे तो जूम करने का मतलब यह है कि इसमें थोड़ा clear दिख जाएगा अपन को ठीक है, तो चलते हैं इस question को कि स्रेणी परिपत की कुल दारिता सांदारितरी की गड़ना कीजियें यानि कि स्रेणी परिपत हमारे पास को दिया हुआ है और उसकी क्या करना है total capacitance का मान ज्यात करना है ठीक है, तो आपको पता है कि total capacitance, यानि कि स्रेणी करम की बात कर रहा है यहाँ पर तू जैसे आमारे पास C1 का मान कितना दिया हूँ है यहाँ पे 1 बटाए 10 प्लस 1 बटाए 10 प्लस 1 बटाए 20 ठीक है जो तरीका है वो यही तरीका होगा तो आप इसको घबराने कोई बात नहीं है लेगन इसको आप आसानी से कर सकते हो तो देखो इसका LCM लेते हैं तो LCM क्या हो गए यहाँ पे LCM लेंगे यहाँ पे 20 ठीक है तो LCM लेंगे इसका जैसे हमारे पास LCM हो गए 20 तो हमारे पास क्या था कि जैसे बबार लग लेते हैं एक बटाए 10 प्लस 1 बटाए 10 प्लस 1 बटाए 20 तो यहाँ पे 20 लिया तो 10 से कम पांच यानि कि 5 बटे 20 तो मैं केवल ही केवल कैपिस्टेंस का मान गयात करूँगा ना टोटल कैपिस्टेंस की तो यहां क्या होगा सीटी बराबर क्या होगा 20 बटे 5 यानि कि 5 एक पांच होगा 20 यानि कि क्या हुआ हमारे पास 20 micro farad क्या होगा यहाँ पे total capacitance का मान होगा ठीक गाईज तो देखते हैं इसमें जो option होगा हमारे पास option A आ रहा है ठीक है तो हमारे पास option A है हमारे पास क्या होगा right answer होगा ठीक गाईज तो next question क्यों चलते हैं next question है हमारे पास 12 number तो 12 number में है स्रंखला में विभिन वोल्टेज रेटिंग सांधारितरों को जोडने से पहले क्या सावदानी बढ़ती जानी चाहिए ध्यान रखना है कि जो स्रंखला series में जो विभिन वोल्टेज रेटिंग यानि कि अलग अलग मान कि जो कैपिस्टर होते हैं कैपिस्टर होते हैं उनको जोडने से पहले क्या कैसा अवदानी अपने को रखनी पड़ती है वह ये कैपिस्टर हमारे satisfying करता है कि स्रंखल प्र adjust find क्या दिया हुआ है खƯे तो option number A में दिया हुआ है सब B capacitor A की निर्माता के होने चाहिए घलत बात यानि कि पहले चीज़ में दिया हुआ है कि अविभिन मान के voltage के दिया हुआ है ठीक है तो next B option में दिया हुआ है तो दियान रखना कि A option तो हमारे पास हो नहीं सकता answer में हो नहीं सकता अब देखते हैं next option क्या है कि प्रते capacitor voltage drop इसकी voltage rating से कम होना चाहिए ठीक है प्रते capacitor voltage drop इसकी voltage rating से कम होना चाहिए मानता है कि वही इसका जवाब सही हो सकता है और option देखते है C तो C में क्या है कुल कैपिसिटर का मान सांधारितर के निमनतम मान से कम होना चाहिए ठीक है, ये भी बात थम सहमत है लेकिन आगे और देखते हैं, प्रतेक सांधारितर का breakdown voltage समान होना चाहिए, ये गलत बात है ठीक है, और जो हमारे पास C option था, कुल कैपिसिटर का मान सांदारतिर के निम्न मान से कम होना चाहिए ये भी गलत है ठीक है तो जो हमारे पास option number B है option number B है प्रते कैपिसिटर voltage drop इसकी voltage rating से कम होना चाहिए जो voltage drop की बात कर रहा है यहां पे तो विबिन मान के हैं तो यहां पे हमारा जो जवाब होगा सही होगा वो क्या होगा यहां पे B ही होगा ठीक है यानि कि हम कह सकते हैं कि जो विबिन मान का जो कैपिसिटर है सीरीज में जुड़ा हुआ है तो उसकी जो जोडने का जो सावदानी है वो सावदानी यही है कि इसमें जो जवाब होगा हमारे पास प्रते कैपिस्टर वोल्टेज ड्रोप इसकी वोल्टेज रेटिंग से कम होना चाहिए तो हमारे पास राइट आनसूर क्या होगा बी ओप्शन सही होगा ठीक आइज तो नेक्स्ट क्यों चलते हैं नेक्स्ट क्यों है मारे पास तेरा नमबर तेरा नमबर है कौन सा पदार्त आनोचुम्ब के पदार्त है भई देखा हमें थोड़ देर पहले जो पिसले कुस्टन में हमने देखा था कि उसमें भी यह चीज आया था एक पैरा मैगनेटिक आया था तो यहां पे आनोचुम्ब के यह नहीं कि पैरा मैगनेटिक उसमें आया था पैरा वाला जो पैरा की बात कर रहा है पैरा डाया मैगनेटिक की बात कर रहा है जिसमें विद्धुम्ब का गुण उसे नहीं पा क्लिट वायरिंग, ओप्शन B, तामभा, C है बिसमेट, D है ग्रेफाइट, तो दोस्तों इसमें जो आनुचुम्बा की पदार्थ, यानि कि पैरा होता है, लोगा चुम्बा की पदार्थ होता है, उसमें तो चुम्बा के गुण 11 से अधिक होता है, ठीक है, और जो पैरा पैर, उसमें पाए जाते हैं, लेकि निकाहिसे कम होता है, तो हमारे पास जो जवाब होगा, वो क्या होगा, यहाँ पे कोपर होगा, यानि कि तामभा होगा, ठीक है, तो जो अनुचुम्बा की पदार्थ का जो अगर एक्जाम्पल है, तामभा हुआ, अलुमीनियम हुआ यह क्या है, अनुचुम्बा के पदार्थ, यानि कि पैरा मैगनेटिक के ही उदारन है, ठीक है, तो हमारे पास राइट आनसर क्या होगा, बी होगा, ठीक है, नेक्स्ट कुशन क्यों जलते हैं, चोदा नंबर, चोदा नंबर कुशन है, बी एच वक्र में एक्स दुआरा अंकित भाग का नाम बताइए, जो इस ग्राप के अंदर है, जो भी एच लूप, यानि कि इस्टेरिसिस जो लोसेस होते हैं, वो इस परकार से इसको समझाया गया है, तो जैसे इसमें एक्स का मान दिया हुआ है, ठीक है, तो देखो इसमें जो भी एच लूप होता है, जो इसमें चारूप, H+, यानि कि स्टेरिसिस, B, यानि कि फ्लक्स, ठीक है, तो जैसे इसमें जो X, X, 3 का निसान लगा हुआ है, तो यह हमारे पास क्या है, एक X का मान दिया हुआ है, देखो यहाँ से चलते हैं, यहाँ सला, तो यहाँ पर चला, आके, ठीक है, और फिर वापस यहीं पर आया हमने ठीं कि यहां तक जओंप बना है तो यह जीरो से लेकर यह तक चला यह Central तरक अवस्ता होती है टीक है क्या होती हैं यहां पर omAT बन जाता है यहां से 0 अठकर center point points से लेकर और उपर क्यों चड़ते हैं तो saturation point बनता है और saturation point condition say यहां तक आते हैं तो कहिए नगाने कि यहां बन गए यह, Iya, हैं तो यहां से यहां तक बना, तो यहां पे क्या बना कि कुछ चुम्हतकर के गुण यहाने की अपसिष्टिय पदार तूर बन गई ठीक है तो यहाँ पे जो बनता है तो इसमें क्या होता है कि चुम्बा के गुण विद्मान तो होते हैं लेकिन कम होते हैं ठीक है तो हम देखते हैं option में क्या दिया हुआ है option के हिसाब से अपन चलते है option में क्या दिया हुआ है ठीक है तो option में हमरे पास है कि पहला option coercivity coercivity B option है संतरप्त point और C option है चुम्ब के बल और चोथा point है आउसे चुम्ब कतो ठीक है अब देखते हैं हम इन चारो point को समझते हुए चलते हैं ठीक है तो coercivity यानि कि जो 0 point से चलता है ठीक है guys जो X point है वो coercivity है यहाँ पर चला यहां से ठीक है तो saturation point पर यहां पर बन गया तो क्या बना यहां पर saturation point यानि कि दूसरा point संतरप्त point बिंदू बन गया ठीक है अब संतरप्त बिंदू से यहां पर पहुंचता है जैसे flux के बीच में जो point पूरी जो चुम्ब के रेखा नहीं पहुंच पाई है तो यहां पर जो residuals की बात करें ठीक है यहां पर आवसे इस चुम्ब कतो बन जाते है ठीक है क्या बन जाते है यहां पर आवसे इस चुम्ब कतो यानि कि residuals magnetic बन जाता है और यह residuals के बाद में जो यहां पर point पहुंचता है तो यहां से point पोंजने के बाद में चुम्बा के बल रेखाई बन जाती है ठीक है? तो जैसे ये चुम्बा के बल रेखाई बनती है तो वापस ये विपरी धिसा में क्या करता है संत्रफ्त point की तरफ चला जाता है तो जो x बिंदू जो दर्शारा है ये हमारे पास क्या है एक कोरिशिटी है यानि कि option क्या है B हमारे पास क्या है A option right होगा कि जो इस चीज के अंदर जो दर्शायागा है X point को दर्शायागा है ठीक गाइस मैंने चारों option को आप खोल के मैंने आपको detail से समझा दिया है ठीक है तो next question की ओर चलते है 15 number question है विद्धुत परिपत में चालकता के लिए चुम्ब के सर्किट में समान सब्द क्या है जैसे हमने जो electricity की अगर मैं बात करूँ एक magnetic के अंदर बात करें तो यहाँ पर अगर विद्धुत परिपत के अंदर अगर चालकता होती है वह चालकता क्या करते है विद्धुत दारा को सुकमता परदान करती है यहीं तो होता है चालकता और एक चुम्ब के सर्किट के अंदर अगर में बात करूँ तो kidding मतलब यह है कि विदुत चुम्बक के अंदर तो चालगता होती है जो चुम्बक के फ्लक्स है विदुदारा को सुगमता परदान करती है इसी प्रकार से चुम्बक के छेतर के अंदर भी क्या होता है कि चालगता के समान होता है कि यानि कि चुम्बक के फ्लक्स को क्या करता है मार्ग परदान करता है, सुगमता परदान करता है फलक्स को यही तो करता है तो अब option देखते हैं कि option हमारे पास है reluctivity, यह तो नहीं कर सकता permeance और एक होता है reluctance एक होता है permeability ठीक है, तो देख दोस्तों इसमें क्या होता है, कि जो चुम्बा के circuit में जो permeance होता है ठीक है, यह permeance क्या होता है चालक्ता के समान होता है चालक्ता तो विदुति परिपत के अंदर होता है और चुम्बा के circuit या चुम्बा के परिपत के अंदर क्या होता है, वो permeance क्या करता है flux को flux के mark में कोई बादा उत्पन नहीं करता है यह सुगमता क्या करता है प्रदान करता है जैसे विद्धुदारा किसी चालक में क्या करता है किसी चालक तार के अंदर क्या होता है विद्धुदारा प्रदान करता है कोई बादा उत्पन नहीं करता है इसी प्रकार चुम्बा के सर्किट के अंदर permeance क्या होता है कोई flux में कभी बादा उत्पन नहीं करता है ठीक है तो यह हमारे पास right answer क्या होगा permeance होगा इसका ठीक है next question है हमारे पास 16 number तो 16 number question को देखते है reluctance की इकाई क्या है ठीक है तो जो reluctance what is the unit of reluctance प्रति वेबर और एक है मारे पास ampere turns प्रति वेबर ठीक है तो जो reluctance है वो reluctance का जो इकाई है वो इकाई क्या होगी ampere turns प्रति वेबर होगी ठीक है तो यह जो आज हमने 16 question देखे हैं वो 16 question very very important question है वो हर competition exam में आपको एक या दो question तो आपको मिली जाएंगे और एक या दो question आपको मिलने का मतलब यह है कि आपको एक या दो का मतलब है कि एक दो number आपको आगे की और ले जाएगा ठीक है अगर आपको इसको ध्यान से पढ़ोगे ऐसे ही video हम आगे और लेके आएंगे ठीक है